हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एक पोएम करेंगे जिसका नेम क्या है, An Elementary School Classroom in a Slum, जिसके पोइट हैं स्टीफन स्पेंडर। इस पोएम में स्टीफन स्पेंडर ने एक ऐसे स्कूल के क्लासरूम के बारे में बताया है जिसमें स्लम्स में रहने वाले जो बच्चे हैं वो पढ़ते हैं। इस पोएम के माध्यम से स्टीफन स्पेंडर ने कुछ लोगों पर कटाक्ष किया है, जैसे कि गवर्नर है, इंस्पेक्टर है या फिर विजिटर्स हैं। कटाक्ष करते हुए स्टीफन स्पेंडर ने ये कहा है कि ये लोग वायदे तो बहुत करते हैं लेकिन उनको उन वायदों को ये पूरा नहीं करते। चलो स्टार्टिंग करते हैं फर्स्ट पैराग्राफ से। Far far from gusty waves these children's faces. Gusty होता हमारे पास बहुत तेज हवा का झोंका। जो बच्चे हैं वे बहुत तेज शक्तिशाली लहरों की भांति होते हैं, जिनका जीवन किससे भरा होता है, चंचलता चंचलता से भरा होता है और उनके चेहरों पर चंचलता और हमेशा खुशी दिखाई देती है। लेकिन यहाँ पर रहने वाले जो बच्चे हैं उनके फेस पर ऐसा कुछ भी दिखाई नहीं देता। Like rootless weeds the hair torn round their pallor. Pallor होता हमारे पास पीलापन, यानी उनका जो फेस है उसके ऊपर बहुत सारा पीलापन है वो आ चुका है। कहने का मतलब ये है कि उनके जो फेसेज हैं वो पीले पड़ चुके हैं और उनके जो हेयर्स हैं वो इस प्रकार से बिखरे हुए हैं जैसे कि हम जो खरपतवार है उसको खेतों से निकाल कर इधर उधर फेंक देते हैं, इसी प्रकार से उनके जो हेयर्स हैं वो भी इधर उधर बिखरे हुए हैं। The tall girl with her weighed down head, एक लंबी सी लड़की जिसने अपना जो हेड है यानी सिर है वो नीचे की ओर झुका रखा है। The paper boy seeming boy, एक ऐसा बच्चा, ऐसा पतला बच्चा जो किसकी तरह दिखाई दे रहा है, बिल्कुल पेपर की तरह दिखाई दे रहा है। With with the rat's eyes, उनकी जो आईज हैं वो किसकी तरह दिखाई देने लग रही हैं उस बच्चे की, जैसे कि जो आईज रैट्स की होती हैं इसी प्रकार से उसकी जो आईज हैं वो भी इतनी पतली थी। दी स्टंटेड, स्टंटेड होता हमारे पास नॉट फुली डेवलप्ड, यानी जिसका पूरा विकास नहीं हुआ हो, यानी वहाँ पर ऐसे बच्चे भी थे जिनका पूरा विकास नहीं हुआ था। Unluckily unlucky hair of twisted bones, उनकी जो उस बच्चे की जो बोन है वो मुड़ी हुई थी, ट्विस्टेड होता है मुड़ना, यानी उस बच्चे के जो बोन्स हैं वे मुड़ी हुई थी। Reciting a father's gnarled disease, यानी उनको विरासत के रूप में अपने माता पिता से यानी पिता से एक डिजीज है वो मिली थी। नाल्ड डिजीज एक इस प्रकार की डिजीज होती है जिसमें क्या हो जाता है, पूरे शरीर पर गांठें हो जाती हैं।
यानी उस बच्चे को अपने पिता से एक डिजीज यानी बीमारी है वो मिली थी, जिसमें उसके शरीर पर जगह जगह पे गांठें हुई थी। His lesson from his desk अब एक दूसरे स्टूडेंट के बारे में बता रखा है। एक दूसरा बच्चा जो डेस्क पर बैठा हुआ था at the back of the dim light जो बिल्कुल डिम लाइट में, यानी बहुत मंद जो लाइट है, उसमें दिखाई नहीं दे रहा था। One unnoted sweet and young यानी वो बहुत ही प्यारा सा बच्चा था जो पीछे की ओर बैठा हुआ था। His eyes live in a dream उसकी जो आईज हैं वो कहाँ खोई हुई थी? सपने में खोई हुई थी ऑफ़ स्क्विरल गेम वो सपने में सोच रहा था कि किस प्रकार से जो गिलहरी है वो अपने पेड़ वाले जो कमरे हैं इसमें आसानी से खेल रही होती है। वो ऐसे कमरे की कल्पना करता है जो यहाँ के कमरे से बिल्कुल भिन्न होगा। इसके बाद हमारे पास दूसरा स्टेंजा आता है। स्टार्टिंग करते हैं। ऑन शोर क्रीम वॉल्स, वहाँ की जो दीवारें हैं उनमें से गंध आने लग रही थी खट्टी क्रीम की। डोनेशंस, यानी उस दीवार पर कुछ नेम भी लिखे हुए थे जिन जिन लोगों ने वहाँ पर डोनेशंस किए था यानी दान किया था। शेक्सपियर यहाँ पर हमारे पास एक प्रसिद्ध पोइट आ जाएँगे, प्रसिद्ध इंग्लिश पोइट है हमारे पास शेक्सपियर। उनका जो धड़ है यानी धड़ की जो मूर्ति है वो भी वहाँ पर टंगी हुई थी। क्लाउडलेस एट डान यानी एक बादल रहित प्रभात का चित्र है वो भी वहाँ पर लटका हुआ था, बना हुआ था। Civilised dome riding all cities यानी civilised dome riding all cities. वहाँ पर एक विशाल गुंबद का चित्र भी था जो नगरों की सभ्यता का प्रतीक भी माना जाता है। बेल्ड फ्लावरी टायरोलीज वैली, और वहाँ पर एक टायरोलीज घाटी का चित्र भी था जिसमें बड़े बड़े जो फूल हैं उनके चित्र बने हुए थे। ओपन हैंडेड मैप, यहाँ पर ओपन हैंडेड मैप से मतलब है वहाँ पर एक संसार का जो चित्र है, जो मैप है वो भी क्या था, बना हुआ था, जिसमें वर्ल्ड के अंदर जितनी भी मेन मेन चीज़ें हैं, जितनी भी चीज़ें हैं वे सारी उसके अंदर बनी हुई थी। एंड येट यद्यपि फॉर दी चिल्ड्रन, इन बच्चों के लिए these windows not this map. इसमें लास्ट में ये बता रखा है कि इस मैप का इन बच्चों के लिए कोई भी मतलब नहीं है। चिल्ड्रन दीज विंडोज, उनके लिए केवल और केवल ये जो विंडोज हैं यही इनके लिए सब कुछ है, ये इनसे बाहर नहीं जा सकते। Their world where all their futures painted with a fog, ये जो संसार की जितनी भी चीज़ें हैं उनके लिए इनका कोई भी मीन्स यानी मतलब नहीं है। Where all their futures painted with a fog, उनका जो फ्यूचर है वो अंधकार में हो गया है। किससे अंधकार में हो गया है? फोग, यानी उनके जो फ्यूचर है इसके ऊपर जो कोहरा है वो छा गया है।
A narrow street sealed in with a lead sky. A narrow street, narrow हो गया हमारे पास पतली तंग सी गली, वहाँ से गुजरी हुई है जहाँ से जहाँ से बड़ी मुश्किल से जो स्काई है वो दिखाई देता है। Far far from rivers caps and stars of world. वे बहुत दूर हैं किनसे? रिवर से, कैप्स से, इसके साथ साथ जो स्टार्स हैं उनसे भी काफ़ी दूर हैं। स्टार्स ऑफ वर्ल्ड आ जाएगा हमारे पास। पॉलिटिशियन के बारे में बता रखा है कि जो पॉलिटिशियंस हैं वो इनसे बहुत ज़्यादा वायदे करते हैं, लेकिन ना जितने वे वायदे करते हैं उनमें से वे वायदे पूरे नहीं करते, जिसके कारण ये जो बच्चे हैं वो वहीं पर स्लम्स में ही रह जाते हैं, उन्हें यहाँ से बाहर निकलने का मौका नहीं मिलता।